नमस्कार, मैं शशिधर और आप देख रहे हैं dhyeya टीवी पर हमारा खास कार्यक्रम भारत के ऐतिहासिक फैसले। पिछले एपिसोड में आपने भारत की न्यायिक व्यवस्था के सबसे ऐतिहासिक केशवानंद भारती मामले के बारे में जाना। आज की कहानी को इसकी अगली कड़ी या नागरिकों के हित में न्यायपालिका का बेहद अहम फैसला देखा जा सकता है, जिसे ADM Jabalpur केस के नाम से जाना जाता है, जो कि उन्नीस सौ छिहत्तर में आया। दरअसल अप्रैल उन्नीस सौ छिहत्तर में जब भारत में कुख्यात आपातकाल लागू हुआ, उसी समय न्यूयॉर्क टाइम ने भारत की सुप्रीम कोर्ट के एक जज की तारीफ में एक आलेख लिखा। जज की तारीफ का कारण एक फैसले में दर्ज उनकी असहमतियां थीं। फेंडिंग होप इन इंडिया शीर्षक में प्रकाशित आलेख में Justice H R Khanna की तारीफ उनके द्वारा ADM Jabalpur बनाम शिवकांत शुक्ला मामले में दर्ज उनकी असहमतियों के कारण ही हुई थी। यह फैसला आज से छियालीस साल पहले दिया गया था। दरअसल ADM Jabalpur का मामला आपातकाल उन्नीस सौ पचहत्तर के दौर में उठा। अनुच्छेद तीन सौ उनसठ यानी आपात स्थिति में मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन का निलंबन के तहत अपनी शक्तियों का प्रयोग करके राष्ट्रपति ने एक आदेश जारी किया था, जिसके तहत नागरिकों को अनुच्छेद इक्कीस यानी जीवन और स्वतंत्रता का अधिकार के तहत प्रदत्त मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के लिए अदालतों से संपर्क करने का अधिकार निलंबित कर दिया गया था। आपातकाल में व्यापक स्तर पर मानवाधिकारों का उल्लंघन किया गया था और विपक्ष के अधिकांश प्रमुख नेताओं को हिरासत में ले लिया गया था। हिरासत में लिए गए नेताओं ने संबंधित उच्च न्यायालयों का दरवाजा खटखटाया और अधिकांश न्यायालयों ने कहा कि नागरिकों को अनुच्छेद इक्कीस के उल्लंघन के खिलाफ न्यायालयों से संपर्क करने का अधिकार है, चाहे वह किसी भी स्थिति में हो। सरकार ने हाई कोर्ट के आदेशों को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी। मामले की सुनवाई पांच जजों की एक संविधान पीठ ने की। माना जाता है कि भारत के अटॉर्नी जनरल श्री नरेन डे, जो पहले कई विवादास्पद मामलों में सरकार की ओर से प्रस्तुत हो चुके थे, उन्होंने सरकार के इस रुख का बचाव करने के लिए मना कर दिया और उन्होंने ये कहा कि आपातकाल में जीवन के अधिकार को निलंबित नहीं किया जा सकता। हालांकि सरकार ने डे की अदालत में उपस्थिति सुनिश्चित करने के लिए उन्हें धमकी दी कि उनकी ब्रिटिश पत्नी के निवास अधिकारों को रद्द कर दिया जाएगा।
डे ने बाद में दावा किया था कि उन्होंने अपनी दलीलें ऐसी रखी कि जज सरकार के बचाव को खारिज कर दे। सुनवाई के दौरान जस्टिस खन्ना ने डे से पूछा, अगर एक पुलिसकर्मी अपनी व्यक्तिगत दुश्मनी के कारण किसी को मार दे तो आपकी दलीलों के मुताबिक क्या कोई ऐसी स्थिति के लिए कोई कानूनी उपचार मौजूद है? डे ने जवाब दिया, जब तक आपातकाल मौजूद है ऐसे मामले के लिए कोई न्यायिक उपचार मौजूद नहीं है। उन्होंने आगे कहा, यह आपकी अंतरात्मा को झटका दे सकता है, मेरी अंतरात्मा को झटका दे सकता है, लेकिन ऐसे मामले में न्यायालय में कोई कार्यवाही नहीं की जा सकती। ऐसा माना जाता है कि डे ने तर्क दिया था कि आपातकाल के दौरान जज की मौजूदगी में भी यदि एक व्यक्ति को सुरक्षा बल मार दे, वह भी कुछ नहीं कर पाएंगे। चार एक के बहुमत से न्यायाधीशों ने यह माना था कि राष्ट्रपति के आदेश की रोशनी में आपातकाल की स्थिति में नागरिकों को अपने मौलिक अधिकारों के उल्लंघन की स्थिति में न्यायालयों से संपर्क करने का कोई अधिकार नहीं है। वस्तुतः अदालत ने अपने फैसले से हिरासत में बंद व्यक्तियों को असहाय छोड़ दिया था, तब तक जब तक कि आपातकाल हटा नहीं लिया जाता। दरअसल इस केस की पटकथा तब शुरू हो गई थी जब इंदिरा गांधी सरकार ने पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर को इमरजेंसी के दौरान नागरिकों के मौलिक अधिकारों को स्थगित करने से कर दिया था। इसी दौरान देश भर में नजरबंदी का दौर भी शुरू हो गया था। कुछ गिरफ्तार लोगों ने हाई कोर्ट में बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिकाएं दायर की। बंदी प्रत्यक्षीकरण कानून के तहत गैर कानूनी ढंग से हिरासत में लिए गए व्यक्ति की रिहाई के लिए कोर्ट से प्रार्थना करने का एक अधिकार है। कोर्ट एक आदेश के जरिए पुलिस को यह आदेश देती है कि वो ऐसे बंदी को कोर्ट में हाजिर करे और उसे हिरासत में लेने के वाजिब वजह बताए, जबकि उस समय स्टेट किसी की जान भी ले ले तो भी उसके खिलाफ कोई कोर्ट में नहीं जा सकता था, क्योंकि ऐसे मामलों को सुनने के कोर्ट के अधिकार को ही स्थगित कर दिया गया था। खैर, उन याचिकाओं पर जबलपुर हाई कोर्ट सहित देश के नौ हाई कोर्ट ने यह कहा कि इमरजेंसी के बावजूद बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिकाएं दायर करने का अधिकार कायम रहेगा। इसके खिलाफ केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर दी, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने सभी मामलों की एक साथ सुनवाई करते हुए सरकार के पक्ष में फैसला सुना दिया। चार एक के फैसले में जस्टिस खन्ना ही वह व्यक्ति थे जिन्होंने अलग फैसला लिखा और उन्होंने कहा कि हाई कोर्ट बंदी प्रत्यक्षीकरण पर रिट जारी कर सकता है और यह संविधान का अभिन्न अंग है। संविधान में किसी अथॉरिटी को यह अधिकार नहीं है कि इमरजेंसी के दौरान हाई कोर्ट के इस अधिकार को सस्पेंड कर दे। उन्नीस सौ छिहत्तर का यह ऐतिहासिक केस ADM Jabalpur बनाम शिवकांत शुक्ल मुकदमे के नाम से चर्चित हुआ। इसके केस में बहुमत से मौलिक अधिकारों को निलंबित करने के पक्ष में फैसला दे दिया गया था। उस बेंच के सदस्य थे chief justice A N Roy, justice H R Khanna, M H Beg, Y V Chandrachud और पी एन भगवती।
उन्नीस नवंबर दो हज़ार दस को अंततः सुप्रीम कोर्ट ने यह भी माना कि उन्नीस सौ छिहत्तर में इमरजेंसी पर उसके एक फैसले से देश की बड़ी आबादी के मूलभूत अधिकारों का हनन हुआ था। पांच जजों की पीठ की ओर से चार एक से पारित आदेश में जिस एकमात्र जज ने अपनी असहमति रखी थी वह Justice H. R. Khanna थे। उन्होंने माना था कि जीवन और स्वतंत्रता का अधिकार कार्यपालिका की दया पर निर्भर नहीं रह सकता है और कानून का शासन सरकार को बिना मुकदमे के किसी व्यक्ति को हिरासत में रखने की अनुमति नहीं देता है। जस्टिस खन्ना ने ही माना था कि अदालतों से संपर्क करने का एक अधिकार नागरिक का प्रबल अधिकार है जो आपातकाल में भी निलंबित नहीं किया जा सकता। जस्टिस खन्ना की यह असहमति व स्वतंत्रता समर्थक दृष्टिकोण उन परिस्थितियों के कारण भी महत्वपूर्ण था जिनमें उन्हें व्यक्त किया गया था कि यदि आपातकाल के दौरान कुछ दुर्घटना भी हो तो भी व्यक्ति अपने अधिकारों को प्राप्त कर सकता है। श्रीमती इंदिरा गांधी का शासन सरकार के खिलाफ किसी विरोध को कुचलने के लिए जाना जाता था। उन्नीस सौ तिहत्तर में उनकी सरकार ने भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति से संबंधित वरिष्ठता की परंपरा को भी भंग कर दिया था। उन्होंने न्यायमूर्ति ए एन रे को मुख्य न्यायाधीश नियुक्त करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के जजों की तीन जजों की वरीयता को भी इंक्रोच कर दिया था, यानी अधिक्रमित कर दिया था। अधिक्रमण की यह कवायद कथित रूप से इसलिए की गई थी क्योंकि उन तीन जजों ने सरकार की नीतियों के खिलाफ निर्णय दिया था, जबकि जस्टिस रे ने सरकार का पक्ष लिया था। Justice H. R. Khanna वरिष्ठता के अनुसार मुख्य न्यायाधीश बनने की कतार में थे, इसलिए सरकार के खिलाफ निर्णय देने का गंभीर परिणाम तो तय था और उन्हें चीफ जस्टिस का पद गंवाना पड़ सकता था। जस्टिस खन्ना ने अपनी आत्मकथा में लिखा है कि फैसला सुनाए जाने से पहले वह अपने परिवार के साथ हरिद्वार गए थे। गंगा नदी के तट पर बैठे हुए उन्होंने अपनी बहन से कहा था, मैंने फैसला तैयार कर लिया है, इससे मुझे भारत के मुख्य न्यायाधीश का पद गंवाना पड़ सकता है। खैर, फैसला सुनाए जाने के बाद जस्टिस खन्ना ने उनके प्रति सरकार के रवैये में एक अवधारणात्मक परिवर्तन पाया। उन्हें सरकार द्वारा आयोजित विदेशी प्रतिनिधियों के लिए आधिकारिक रात्रि भोजों में भी और अन्य औपचारिक कार्यक्रमों में भी आमंत्रित किया जाना बंद कर दिया गया, जबकि अन्य जजों को बुलाया जाता रहा और उनका अनुमान भी सही रहा। उनकी असहमति के कारण उन्हें भारत का मुख्य न्यायाधीश नहीं बनाया गया और जस्टिस एम एच बेग को यह पद दे दिया गया, जो कि उनसे जूनियर थे। जस्टिस खन्ना ने अपनी जीवनी में इस घटना की व्याख्या की। उन्होंने लिखा कि अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ सतहत्तर को वह हमेशा की तरह कोर्ट गए। उन्हें लग रहा था कि कोर्ट में यह उनका आखिरी दिन होगा।
रेडियो पर शाम पांच बजे उन्होंने जस्टिस एम एच बेग को चीफ जस्टिस नियुक्त किए जाने की खबर सुनी और उन्होंने तुरंत राष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र भेज दिया। हालांकि ADM Jabalpur मामले में असंतोष जाहिर करने के कारण जस्टिस खन्ना को चीफ जस्टिस का पद गंवाना पड़ा, लेकिन इसने उन्हें कुछ और दिया। आपातकाल के दौर में अपनी निडर असहमतियों के कारण वह अमर हो गए और उन्हें दुनिया भर में सम्मान मिला। श्री एन एन पालकीवाला ने उचित ही कहा था कि जस्टिस खन्ना जैसे कद वाले व्यक्ति के लिए मुख्य न्यायाधीश का पद कुछ भी नहीं था। अक्सर यह कहा जाता है कि ADM Jabalpur मामले में जजों ने संविधान की रक्षा और भय और प्रेम के बिना अपना कर्तव्य निभाने की संवैधानिक शपथ का त्याग कर दिया था। वर्षों बाद ADM Jabalpur में अपने फैसले पर खेद जताते हुए उसी बेंच के एक जज ने कहा था कि आपातकाल एक भयावह दौर था और हर कोई डर गया था। एकमात्र जज जिन्होंने भय या पक्षपात को अपने संवैधानिक शपथ के रास्ते में नहीं आने दिया वह थे महान न्यायमूर्ति H R Khanna. New York Time ने उचित ही लिखा था, यदि भारत आजादी और लोकतंत्र के रास्ते पर दोबारा लौटा तो निश्चित रूप से न्यायमूर्ति एच आर खन्ना के लिए एक स्मारक बनाया जाएगा। यह स्मारक वास्तव में बनाया गया और आज सुप्रीम कोर्ट के कोर्ट नंबर दो में एक चित्र के रूप में यह लगा भी हुआ है। तो आज की कहानी में इतना ही। ऐसी ही रोचक कहानियां लेकर मैं जल्द ही फिर मिलूंगा। तब तक के लिए इजाजत।